इस video में हम देखेंगे कि AU Finance Bank में हमें अपना zero balance account कैसे ओपन करना है। रिसेंटली AU Finance Bank ने कई सारे अकाउंट टाइप ऐड किए हैं, जिसकी वजह से कई सारे लोगों को zero balance account देखने को नहीं मिलता है। लेकिन इस video में मैं आप सभी को अकाउंट ओपनिंग का पूरा प्रोसेस बताऊंगा, जिसमें कि आप zero balance account open कर पाओगे। आपको अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी, आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगाए जाएंगे और आपको एक फ्री में ही डेबिट कार्ड मिल जाएगा। इसी के साथ में इस अकाउंट की खास बात यह है कि जो भी पैसा आप इसमें रखोगे 7.25% का इंटरेस्ट मिलता है और इंटरेस्ट आप सभी के मंथली अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो जाता है। तो अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले तो मैं आप सभी को video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने AU Finance Bank की जो ऑफिशियल Website है आप उसी पे आ जाओगे।
तो आप यहाँ पर थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको अकाउंट की एक टैब दिखेगी जहां पर आपको सेविंग अकाउंट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पे आप क्लिक करोगे तो यहां पर कई सारे अकाउंट टाइप आप सभी के सामने आ जाते हैं। जैसे कि आप देखोगे कि अभी सेविंग अकाउंट की जो टैब है उस पर मैंने क्लिक कर रखा है और यहाँ पर पहला जो अकाउंट टाइप आता है जिसमें कि देखोगे कि AU digital saving account, ये जो अकाउंट है ये वीडियो केवाईसी के माध्यम से ऑनलाइन ओपन किया जा सकता है। और ये जो अकाउंट है zero balance account है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी। और यहाँ पर ये जो अकाउंट है इस पर इंटरेस्ट जैसे कि मैंने आपको बताया था लाइक एफडी के जैसा इंटरेस्ट यहाँ पर मिल जाता है। अब यही चीज़ है, कई सारे लोग आते हैं कोई डिफरेंट टाइप का जो अकाउंट है वो चूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप सभी को जो AU digital saving account का ऑप्शन दिया गया है, इसी के आगे आपको जो ओपन अकाउंट का ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करना है। सबसे पहले तो आप सभी को अपना जो मोबाइल नंबर है जो कि आपके आधार कार्ड से लिंक है यहाँ पर फिल करना है और इंटर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा जिसको आपको यहाँ पर फिल करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ओटीपी जो वेरिफिकेशन है वो सक्सेसफुली हो चुका है। नेक्स्ट जो पेज आता है जहां पर आप सभी को अपना जो पैन नंबर है कैपिटल लेटर्स में यहाँ पर फिल करना है। जैसे आप पैन नंबर फिल करोगे आपका जो नेम है यहाँ पर ऑटोमेटिक फेच होकर के आ जाएगा। आप कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। नेक्स्ट पेज आता है जहां पर आप सभी को अपना जो आधार नंबर है या फिर अपनी जो वर्चुअल आईडी है यहाँ पर फिल करना है। तो यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर एंटर कर देता हूँ और AU Finance Bank को अपना जो आधार है उसको यूज करने के लिए यहाँ पर परमिशन अलाउ करना होगा, जिसके लिए इस कंसर्न के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और गेट आधार ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब आप सभी के आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। डिटेल्स को फेच करने के लिए यहाँ पर वो ओटीपी आप फिल करोगे। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारे आधार कार्ड पर जो भी डिटेल्स हमारी मौजूद थी वो ऑटोमेटिक यहाँ पर फेच होकर के आ चुकी हैं। हमारा नेम, मेल फीमेल जो भी जेंडर है, हमारी एज, इसी के साथ में आप देखोगे कि हमारे आधार पर जो एड्रेस है वो भी यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर इस पेज पर जो भी इंफॉर्मेशन ब्लैंक्स दिखाई जाती हैं जिसमें कि आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो मौजूद नहीं है, आपको वन बाय वन सारी ही टैब पे क्लिक करके अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो फिल करना है। तो सबसे पहले तो हम पर्सनल इन्फॉर्मेशन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर आधार कार्ड से सारे रिकॉर्ड ऑटोमेटिक आ चुके हैं। यहाँ पर नीचे की तरफ आना है, आप मैरिड हो सिंगल हो चूज करना है। अपनी जो ईमेल एड्रेस है यहाँ पर आपको इंटर करना है और सबमिट डिटेल के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। अब नेक्स्ट जो पेज आता है जहां पर आप सभी को फैमिली इंफॉर्मेशन देनी है, जिसमें कि फादर का जो नेम है यहाँ पर आपको फिल करना है। इसी के साथ में आपको अपनी मदर का जो नेम है यहाँ पर फिल करना है। अगर आप मैरिड हो तो यहाँ पर आपको अपने जीवन साथी का जो नेम है वो ऐड करने का ऑप्शन दिखेगा, जहाँ पर आपको फिल कर देना है। इसी के साथ में नॉमिनी की जो डिटेल्स हैं वो भी ऐड करने के लिए बोली जाती है, जो कि अगर आप चाहो तो ये इंफॉर्मेशन बाद में भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि नॉमिनी की इंफॉर्मेशन आप साथी के साथ ऐड कर लो, जिसमें कि आपका जो भी नॉमिनी से रिलेशन है चूज करना है। नेक्स्ट पेज आएगा जहां पर आप सभी को नॉमिनी का जो नेम है यहाँ पर आपको फिल करना है। नॉमिनी की जो भी डेट ऑफ बर्थ है इस कैलेंडर के ऑप्शन पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। अब नीचे की तरफ आप देखोगे तो नॉमिनी के एड्रेस के सेक्शन में आपके आधार कार्ड से जो एड्रेस फेच हुआ है वही यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुका है। अभी जो एड्रेस है अगर नॉमिनी का भी करंट एड्रेस है तो यहाँ पर आप सभी लोग यस कीप सेम के ऑप्शन पे क्लिक करके यही एड्रेस रजिस्टर कर सकते हो। इनकेस आपका जो नॉमिनी है वो उस एड्रेस पर रेसिडेंस नहीं करता, उसका एड्रेस डिफरेंट है, तो नो के ऑप्शन पे क्लिक करके आप नया एड्रेस ऐड कर सकते हो। लेकिन मोस्टली लोगों का जो नॉमिनी का एड्रेस होगा वो सेम ही होगा, तो यस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सबमिट डिटेल के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। अपडेट एड्रेस के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो अगला जो पेज आता है जहां पर आप सभी को सबसे पहले तो ऑक्यूपेशन डिटेल्स सबमिट करना है। यहां पर इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो कई सारी कैटेगरीज दिखाई जाती हैं, आपका जो भी बिजनेस है या फिर आप जॉब करते हो, स्टूडेंट हो, यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग आपको चूज करना है। देन यहाँ पर आप सभी की एनुअल जो भी इनकम है, कई सारे स्लैब दिखाए गए हैं, आपको अपने अकॉर्डिंग चूज करना है और सबमिट डिटेल के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि सारी ही टैब्स के आगे ग्रीन टिक लग चुका है, यानी कि यहाँ पर ये जो इंफॉर्मेशन है हमने फिल कर लिया है। अब फॉर्म में आगे बढ़ने के लिए हमें कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन आपने फिल की है, एक बार आप सभी को एक समरी पेज दिखाया जाता है जहां पर आपको सारी डिटेल्स को रिव्यू कर लेना है। कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपकी सही नहीं है या फिर आपने वो डिटेल नहीं फिल की, करेक्शन आप करना चाहते हो तो यहाँ पर आप क्लिक करके करेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पर मेरे केस में सारी चीज़ें सही हैं। नीचे जो ब्रांच आई है एयू बैंक ऑटोमेटिक यहाँ पर सजेस्ट करता है आपके एड्रेस के अकॉर्डिंग। तो अगर आपकी ये जो ब्रांच है इसके अलावा कोई भी ब्रांच आप चूज़ करना चाहते हो अपने अकाउंट को मैप करने के लिए, तो यहाँ पर आप वो ब्रांच को सेलेक्ट कर सकते हो। चेंज के ऑप्शन पे क्लिक करके आप ब्रांच सेलेक्ट कर सकते हो। मेरे केस में बिल्कुल ही सही है, कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारे सामने अकाउंट टाइप चूज करने का जो पेज है वो आ चुका है, जहां पर अलग-अलग टाइप के जो अकाउंट है वो आपको दिखाए गए हैं। अभी जो स्क्रीन पे आप देख रहे हो ये आपको अकाउंट अगर आप ओपन करते हो जिसके अंदर आप देखोगे कि पाँच हजार रुपये जो एवरेज बैलेंस है आपको मेंटेन करना है। यहाँ पर इस अकाउंट में क्या-क्या आपको बेनिफिट मिलेंगे, जैसे कि आप देखोगे कि इंश्योरेंस कवर मिल जाएगा, अनलिमिटेड डिजिटल ट्रांजेक्शन आप कर सकते हो जो इनकी एप्लीकेशन है। अब यहाँ पर वीडियो के शुरुआत में जैसे मैंने आपको बोला था कि आप जीरो बैलेंस से अपना जो अकाउंट है वो ओपन कर सकते हो, तो अगर आप एवरेज बैलेंस मेंटेन कर सकते हो तो इस अकाउंट को ही चूज कर सकते हो। और अगर आप मेंटेन नहीं करना चाहते हो, कोई भी लॉक इन ना रहे, कितना भी बैलेंस आप इसको विड्रॉल कर सको, कोई भी बैंक चार्जेस आपको ना लगाए, तो इसके लिए नीचे की तरफ आप देखोगे कि एक ऑप्शन दिया गया है एक्सप्लोर अदर अकाउंट का। जैसे मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देखोगे कि एयू बैंक के अंदर जो अदर अकाउंट टाइप है, जिसमें कि अलग-अलग हर अकाउंट पे बेनिफिट आपको दिए जाते हैं अपने यूजेस के अकॉर्डिंग, यहाँ पर आप अपना जो अकाउंट है वो चूज कर सकते हो। पहला अकाउंट वैल्यू था जिसके अंदर 5000 मेंटेन करना था। नीचे की तरफ आप देखोगे कि एयू प्लेटिनम करके अकाउंट है जिसमें कि 25,000 आपको मेंटेन करना होगा। और भी कई सारे अकाउंट टाइप हैं जो कि यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं। अब यहाँ पर अगर आप जीरो बैलेंस से अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो और नीचे की तरफ आओगे तो एयू डिजिटल सेविंग अकाउंट का जो ऑप्शन है ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देखोगे कि एवरेज बैलेंस जीरो है, यानी कि हर महीने आप सभी को इस अकाउंट में बैलेंस को मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। अगर आप अपना पूरा का पूरा पैसा विड्रॉल कर लेते हो तब भी बैंक आप सभी को कोई भी चार्जेस नहीं लगाएगा। यहाँ पर भी आप सभी को इंश्योरेंस का कवर मिलने वाला है। 25% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप लॉकर की फैसिलिटी लेते हो। तो चलिए हम यही अकाउंट सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पर हमें कोई भी मेंटेन बैलेंस नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम चूज दिस अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब अगला जो पेज आता है जहां पर आप देखोगे कि आपको यहाँ पर मिनिमम फंडिंग यहाँ पर आपको रिक्वायरमेंट बताया जा रहा है, यानी कि ये जो अकाउंट है वो zero balance account होगा, लेकिन इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको उस टाइम पे मिनिमम पाँच हज़ार रुपये इस अकाउंट के अंदर डिपॉजिट करना होगा। आप चाहो तो ज़्यादा भी डिपॉजिट कर सकते हो, आप ही का अकाउंट है। और अकाउंट ओपन होने के बाद में इस पैसे को आप पूरी तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो, आपको कोई भी लॉक इन यहाँ पर नहीं रहेगा। आपका जो अकाउंट है वो जीरो बैलेंस ही होने वाला है। तो यहाँ पर हम प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ये जो फंड है वो हम किसी अदर अपना जो अकाउंट पहले से ओपन कर रखा है उसके अंदर से हम ला सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि पाँच हज़ार ही हम लाना चाहते हैं, यहाँ पर फिल करेंगे। अकाउंट नंबर पहले से जो हमारा ओपन है वो यहाँ पर फिल करेंगे। आईएफएसओ कोड यहाँ पर हमें दर्ज करना है और पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि पेमेंट करने के कई सारे ऑप्शन आते हैं, जहां पर चाहो तो यूपीआई या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर जिस अकाउंट की आपने डिटेल ऐड की है वो भी यहाँ पर शो हो जाएगा, तो यहाँ पर आप उसको सेलेक्ट कर सकते हो। तो हम यूपीआई के जरिए ऐड करना चाहते हैं, यूपीआई आईडी हम यहाँ पर फिल करेंगे, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे कि मैंने गूगल पे का ऑप्शन सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर ये जो पाँच हज़ार रुपये का जो अमाउंट है हमें गूगल पे एप्लीकेशन के अंदर जाकर के अप्रूव करना है। और अप्रूव होते ही आप देखोगे कि यहाँ पर इनिशियल जो फंडिंग हमें करनी थी पाँच हज़ार रुपये की वो यहाँ पर हो चुकी है। ये जो पैसे हैं इस अकाउंट के अंदर आ चुके हैं। अब यहाँ पर इस अकाउंट की हमें वीडियो केवाईसी करनी होगी, तभी सारे फीचर्स हमारे एक्टिवेट हो पाएंगे। तो यहाँ पर इनिशिएट वी केवाईसी का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर इस पेज पर आप सभी को थोड़ा सा वेट करना है। याद रखना है यहाँ पर आप सभी के पास में आपका जो ओरिजिनल पैन कार्ड है, इसी के साथ में एक प्लेन पेपर आपको साथ में रखना है, एक पेन होना चाहिए जिससे आप सभी को सिग्नेचर करके दिखाने होंगे। फ्यू सेकंड आप वेट करोगे, आप रिडायरेक्ट हो जाओगे वीडियो केवाईसी पेज पर, जहां पर सबसे पहले तो चैट पेज आता है, जहां पर अगर काफी टाइम आपको वेट करना पड़ता है तो आप चैट भी कर सकते हो। और जैसे ही वीडियो केवाईसी बैंक कर्मी के थ्रू कनेक्ट की जाएगी तो यहाँ पर click here to start your video KYC का ऑप्शन आपको शो होगा, जहां पर आप सभी को बैंक कर्मी के साथ में बात करना है, कम्युनिकेट करना है, अपना पैन कार्ड दिखाना है, सिग्नेचर करके दिखाना है। उसके बाद में आप सभी की जो केवाईसी है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी। इसी के साथ में आपका जो अकाउंट है वो पूरी तरीके से एक्टिवेट हो जाएगा। आप सभी को एसएमएस के माध्यम से नोटिफिकेशन मिल जाता है, आपका जो अकाउंट नंबर है, आईएफएसओ कोड है वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है। अब ये जो अकाउंट है इसको यूज करने के लिए इसकी जो एप्लीकेशन है AU bank zero one zero one करके एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। इसको आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके आप सभी लोग अपना जो मोबाइल नंबर है सेम इंटर करोगे तो आप एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन हो जाओगे। बैंकिंग के जितने भी फीचर्स हैं आपको मिल जाएंगे, उनको आप यूज़ कर पाओगे।
तो आशा करता हूं आज का जो वीडियो है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर करना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। AU फाइनेंस बैंक के अलावा भी मैंने कई सारे बैंक के अंदर अकाउंट को कैसे ओपन करना है वो वीडियोस मैंने पहले ही रिकॉर्ड कर रखे हैं। अगर आप हमारे अन्य वीडियोस देखना चाहते हैं तो वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।